नमस्कार दोस्तों, Das service centre channel में आप सभी को मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों आज एक CRT का PCB आया, ये LG का PCB है और इसमें हाई पावर का प्रॉब्लम है। मतलब स्टैंड बाई ऑन करने से ST output transistor उड़ जाता है, वो लगाने का साथ साथ उड़ जाता है, तो हाई वोल्टेज का प्रॉब्लम है। तो दोस्तों ये हाई वोल्टेज कहाँ से आ रहा है और कैसे ठीक होगा दोस्तों, तो मेरे वीडियो का एंड तक आप लोग जुड़े रहिए और जो जो भाई लोग CRT TV बना रहा है अभी तक, उनके लिए फ़ायदा होगा। तो देखिए मैं कैसे रिपेयर करता हूँ। और वीडियो में दोस्तों लाइक कमेंट करना और चैनल में नया आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ताकि अभी आप लोग को बहुत सारे वीडियो मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। LG का PCB है और इसमें हाई वोल्टेज का प्रॉब्लम है, मैं शुरू में आप लोग को बोल दिया। तो ये कहाँ से आ रहा है उसको देखना है यार। ये देखिए, ये यहाँ से ST भी निकाल दिया। तो ये मेरा एक भाई ने लेके आया, तो बोल रहा है ये ST का आउटपुट लगाने से ये शॉर्ट हो जाता है। तो उन्होंने ST को भी निकाल दिया, निकाल के नया ST लगाया, फिर भी ऐसे प्रॉब्लम है। तो पता नहीं इसमें फॉल्ट क्या है नहीं है, तो अभी चेक करने का बाद ही पता चलेगा इसमें हाई वोल्टेज कहाँ से आ रहा है। तो दोस्तों चलिए आज CRT का किट बनाते हैं। तो चेक करेंगे, पहले चेक करके देखते हैं इधर में आउटपुट DC जो आउटपुट सेकेंडरी सेक्शन में जो आउटपुट सप्लाई निकलता है उसमें कितना वोल्टेज है, पहले ये चेक करेंगे। तो फीस को नहीं लगाएंगे, यहाँ पर एक सीरीज कनेक्शन करेंगे बल्ब का साथ, 100 वाट का बल्ब। तो ये बल्ब ले लिया और उसको कनेक्ट कर देते ये जगह पर, और सीरीज लगा कर बस चेक करेंगे, क्योंकि बाई चांस शॉर्ट आउट होगा तो ये लगाया और अभी वोल्टेज को एक बार देख लेते हैं ग्राउंड का साथ। ये देखिए वोल्टेज ज़्यादा है, 186, 187 ऐसे वोल्टेज बता रहा है और धीरे धीरे ये वोल्टेज कम हो रहा है। देखिए अभी वोल्टेज कमती हो गया, ये देखिए। और यहाँ पर देखिए बल्ब भी ग्लो होना बंद कर दिया, वही उसका प्रॉब्लम है। ये जो बाई लेके आया ये पीसीबी को, ये एसटीआर को भी यहाँ पर एसटीआर लगा हुआ है, एसटीआर को भी चेंज किया है। यहाँ पर डायोड और कैपेसिटर, बूस्ट कैपेसिटर लगा हुआ है, ये सब चेक करके दूसरा पीसीबी से लगाकर भी चेक किया है, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो अभी क्या करना है, देखिए यहीं पर वोल्टेज बन रहा है, शॉर्ट नहीं है लेकिन वोल्टेज बन रहा है, लेकिन वोल्टेज हाई हो रहा है। ये कंडीशन में इधर में ये बाई सब कुछ चेंज करके देख लिया, ये एसटीआर भी चेंज किया, बूस्ट कैपेसिटर, रेजिस्टेंस, डायोड जो लगा हुआ है सब कुछ चेक करके लगा लगा के चेक करके देख लिया, लेकिन वोल्टेज आउट नहीं हुआ। तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए ये हाई वोल्टेज का प्रॉब्लम आने से ये ज़्यादातर ऑटो, यहाँ पर देखिए ऑटो कपलर लगा हुआ है, ये ऑटो कपलर ख़राब होने से ये वोल्टेज ज़्यादा हाई वोल्टेज हो जाता है। ये आप लोग याद रखना, LED TV में और CRT में किसी भी पावर सेक्शन में ये ऑटो कपलर जब शॉर्ट होगा या वोल्टेज मतलब ये वीक हो जाएगा, उस टाइम ये हाई वोल्टेज देगा, उसी से हाई वोल्टेज निकल कर आता है। तो फिलहाल हम लोग क्या करेंगे, अभी चेक तो इसे मैं कर दिया, लेकिन ये ऑटो कपलर को एक बार चेंज करके देखते हैं। ये ऑटो कपलर वो भाई ने चेक नहीं किया, लगाया भी नहीं, लेकिन मैं चेक जब किया ये ऑटो कपलर वोल्टेज सही है, सही नहीं है, हाई वोल्टेज बता रहा है और वोल्टेज धीरे धीरे कमती होते जा रहा है। 178, 180 तक वोल्टेज हो जाता है, फिर धीरे धीरे 1 वोल्ट भी नहीं रहता है। ये इसका प्रॉब्लम है। तो अभी ये ऑटो कपलर को पहले चेंज करेंगे, यहाँ पर को देखते हैं पहले। ये देखिए यहाँ पर ऑटो कपलर लगा हुआ है, यहाँ पर लगा हुआ है ऑटो कपलर ये जगह पर, उसको निकाल कर चेक करना है।
ये देखिए ऑटो कपलर जो निकाल दिया, ये साइड में रख देते हैं यहाँ पर। और अभी दूसरा लगा कर चेक करेंगे एक बार। ये देखिए एक पुराना बोर्ड है, उसी से निकालूंगा। और ये ऑटो कपलर यहाँ पर है, देखिए ये देखिए वाइट करके एक ऑटो कपलर है, ये पुराना वाला बोर्ड से उसको निकालूंगा, उसको निकाल कर बस लगाऊंगा उसमें। हाँ दोस्तों लग गया। अभी इसको इधर साइड कर देते हैं और अभी टीवी को एक बार लगा कर देखते हैं अभी प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। मैं टीवी को ऑन कर रहा हूँ दोस्तों और देखते हैं लगा कर क्या आ रहा है। ये टीवी को मैंने ऑन कर दिया और ये देखिए ये बल्ब धीरे धीरे ऑफ हो गया। और ये देखिए स्टैंड बाय लाइट अभी जल रहा है, ये देखिए ये जल रहा है ये। और वोल्टेज भी एक बार चेक कर लेते हैं। ये कोना में देखिए मीटर रखा हुआ है, वोल्टेज एक बार देख लेते हैं पहले। ये देखिए 130 वोल्ट बता रहा है, 130 वोल्ट, लेकिन अभी उसमें लोड नहीं दिया है इसलिए वोल्टेज ज़्यादा बता रहा है। तो ये वोल्टेज अभी ओके बन गया, लेकिन फिर भी इसमें लोड दे के चेक करना पड़ेगा जो वोल्टेज ज़्यादा है कि नहीं। अब इसमें वोल्टेज पूरा ओके मिल रहा है और ये स्टैंड बाई लाइट भी जल रहा है, ये देखिए ये जल रहा है। और अभी क्या करेंगे, ये फ्यूज़ को लगाएंगे, फ्यूज़ को लगाकर ये 100 वाट बल्ब को लोड दे के चेक करेंगे। अभी प्लग ऑफ कर दिया मैंने, निकाल दिया। और ये देखिए उसको एक बार लोड दे के चेक करना चाहिए, पावर बन जाने से एक बार लोड देना चाहिए। ये सेकेंडरी लाइन में लगा रहा हूँ और उसमें वोल्टेज चेक करना है। अभी एक ग्राउंड का साथ कनेक्ट करना पड़ेगा।
देखिए मैं ग्राउंड का साथ कनेक्ट कर दिया। ये बल्ब को, ये पॉजिटिव सप्लाई है, ये नेगेटिव सप्लाई है, ग्राउंड का साथ कनेक्ट किया। और अभी लोड दे के देखना है, ये लोड अभी दे के देखना है वोल्टेज कितना परफेक्ट मिल रहा है ये वोल्टेज। और मीटर में भी चेक करेंगे, तो मीटर को यहीं पर रख देता हूँ ताकि वोल्टेज भी हम लोग देख सकेंगे अच्छा से। ये कोना में रख देता हूँ, मीटर यहीं पर रख देता हूँ, बस हो जाएगा। अभी ये फ्यूज़ को लगाता हूँ, ये फ्यूज़ भी इधर में है। तो दोस्तों मैं प्लग को लगा रहा हूँ और आप लोग देखिए ये ग्लो होगा और ये भी ग्लो होगा, स्टैंड बाई ऑन हो जाएगा। ये मैं प्लग को लगा रहा हूँ, ये देखिए ये अभी लोड लिया है, ये 110 100 वाट का बल्ब है। और ये देखिए ये स्टैंड बाई लाइट भी जल रहा है रेड कलर से। तो अभी वोल्टेज को एक बार चेक करेंगे, ये कितना वोल्टेज बता रहा है। ये देखिए अभी 112 वोल्टेज है, तो 110 वोल्ट आ गया दोस्तों। ये 2-3 पॉइंट से कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो 110 वोल्ट पूरा आ गया है। ये देखिए मीटर में, और ये लोड का साथ जल रहा है और ये भी जल रहा है। तो दोस्तों ये Power supply ओके हो गया और मेरा काम था Power supply, सिर्फ Power supply बनाना, तो Power supply ओके हो गया दोस्तों, और बाकी वो भाई संभालेगा। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।